नमस्कार, आप देख रहे हैं VK NEWS, मैं हूं सुनील राउत। कहते हैं इतिहास अपने आप को कभी ना कभी दोहराता जरूर है, इसलिए इतिहास से सबक लेना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि इतिहास में जो गलतियां हुई है वो दोबारा न हो, जिससे कि उससे होने वाले नुकसान से बचा जा सके। लेकिन कांग्रेस लगता है इतिहास से कुछ सीखना ही नहीं चाहती, या वो इतनी लापरवाह हो गई है कि उससे उसके दोहराव का भी डर नहीं रहा। साल उन्नीस सौ सड़सठ का था, तब मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार थी और मुख्यमंत्री थे DP Mishra. तब JyotiradityaScindia की दादी यानी राजमाता सिंधिया कांग्रेस में हुआ करती थी। उनके साथ भी कांग्रेस में वही हुआ था जो इस वक्त JyotiradityaScindia के साथ हो रहा है। कांग्रेस के नेताओं ने राजमाता विजयराजे की उपेक्षा की, सी एम ने उनकी उपेक्षा की और नतीजा यह हुआ कि लोकसभा और विधानसभा चुनाव से पहले राजमाता ने कांग्रेस पार्टी छोड़ दी और निर्दलीय चुनाव लड़ा। यह चुनाव राजमाता ने जीता भी और इस जीत के साथ ही कांग्रेस के छत्तीस विधायक पार्टी छोड़कर उनके साथ आ गए। नतीजा यह हुआ कि सी एम DP Mishra की सरकार गिर गई, जैसे आज Kamal Nath की गिरने वाली है। वाकया तिरपन साल पहले जरूर हुआ है, लेकिन मध्य प्रदेश की सियासत में आज भी मौजूद है। तब दादी ने कांग्रेस की सरकार को सत्ता से बेदखल किया था और आज वही भूमिका पोता निभा रहा है। तो क्या हुआ था जिसकी वजह से राजमाता VijayaRajeScindia ने कांग्रेस छोड़ दी थी? तो आपको बता दें कि उन्नीस सौ सड़सठ में जब कांग्रेस की सरकार थी और DP Mishra मुख्यमंत्री थे, तब ग्वालियर में छात्र आंदोलन हुआ था, जिसको लेकर विजया राजे और मिश्रा के बीच अनबन हो गई थी। हालांकि इससे पहले भी मिश्रा से टिकट बंटवारे को लेकर विजया राजे के मतभेद थे और लगातार मिश्रा विजया राजे को उपेक्षित कर रहे थे। इसी साल चुनाव होने थे और पचमढ़ी में कांग्रेस युवक सम्मेलन का आयोजन किया गया था। इस सम्मेलन का उद्घाटन इंदिरा गांधी ने किया था, जिसमें भाग लेने विजया राजे भी पहुंची थी। तब उन्होंने टिकट बंटवारे और छात्र आंदोलन के मुद्दे पर बात करने के लिए DP Mishra से समय मांगा, लेकिन मिश्रा ने विजया राजे से तुरंत मिलने के बजाय उन्हें पंद्रह मिनट तक इंतजार करवाया। राजमाता को यह इंतजार बहुत अखरा था। उन्हें लगा कि DP Mishra महारानी को उनकी हैसियत का एहसास करवाना चाहते हैं। विजया राजे के लिए किसी झटके से कम नहीं था। दरअसल छात्र आंदोलन में पुलिस ने गोलीबारी की थी, जिससे विजया राजे नाराज थी और उन्होंने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर ग्वालियर के एस पी को हटाने की मांग की थी। एक बड़े नेता की बहुत छोटी मांग थी, लेकिन मुख्यमंत्री ने उसे भी नहीं माना था। इसी से आहत होकर VijayaRajeScindia ने चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस छोड़ दी थी और वे गुना संसदीय सीट से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनाव में उतरी थी। गुना वही संसदीय सीट है जहां से JyotiradityaScindia लगातार चुनाव जीतते आ रहे थे और इस बार पहली बार उन्हें बीजेपी के एक उम्मीदवार ने चुनाव हराया।
चुनाव के बाद छत्तीस विधायकों ने कांग्रेस से बगावत कर पार्टी छोड़ दी। विजया राजे ने इन्हीं विधायकों के समर्थन से सतना के गोविंद नारायण सिंह को मुख्यमंत्री बनवा दिया था और मध्य प्रदेश के इतिहास में तब पहली गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी। ऐसा ही कुछ सिंधिया के साथ भी हुआ। दो हज़ार अठारह का चुनाव तो सिंधिया के नेतृत्व में लड़ा गया, लेकिन जब सरकार बनाने की बारी आई तो तेरह दिसंबर दो हज़ार अठारह को राहुल गांधी ने Kamal Nath को सीएम बनवा दिया। सिंधिया तब भी चुप रहे। उसके बाद समय समय पर सिंधिया को प्रदेश अध्यक्ष बनाने की मांग उठी, लेकिन न तो Kamal Nath ने यह पद छोड़ा, न आला कमान ने कोई निर्णय लिया। इसी वजह से सिंधिया ने लगातार पार्टी के खिलाफ जाकर पार्टी को संदेश देने की कोशिश भी की, चाहे तीन सौ सत्तर हटाने का मुद्दा हो या सर्जिकल स्ट्राइक का। सिंधिया ने कांग्रेस की लाइन से उलट जाकर बयान दिए। मध्य प्रदेश सरकार के खिलाफ भी सिंधिया समर्थक विधायकों और सिंधिया का रुख आक्रामक ही रहा। ज्योतिरादित्य ने इसी साल फरवरी में वचन पत्र के वादों को पूरा करने का सवाल उठाते हुए सड़क पर उतरने की चेतावनी भी दी। तब भी Kamal Nath ने सिंधिया को हल्के में लिया और जब बात राज्यसभा चुनाव के लिए नामांकन की आई तब भी सिंधिया को पीछे धकेल दिया गया। नौ मार्च को Kamal Nath सोनिया से मिले, लेकिन उन्होंने सिंधिया के राज्यसभा को लेकर कोई बात नहीं की। सिंधिया ने सोनिया से समय मांगा तो वो भी नहीं मिला। इसी बेरुखी से परेशान सिंधिया ने इतना बड़ा फैसला लिया और Kamal Nath की सरकार को संकट में डाल दिया। अभी के जो हाल है उसके बाद Kamal Nath की सरकार गिरनी तय है और बीजेपी के नेता का मुख्यमंत्री बनना भी। तो ये रहा पूरा वो इतिहास जो एक बार फिर दोहराया गया है। तब दादी ने कांग्रेस की सरकार गिरवाई थी और अब वही काम पोते ने किया है। तो इसीलिए कहते हैं कि इतिहास से सबक लेना चाहिए और कुछ सीखना चाहिए। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में आप जरूर बता सकते हैं और कोई आपकी प्रतिक्रिया हो वो भी लिख सकते हैं, कोई सुझाव हो वो भी लिख सकते हैं। और इस खबर को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें और आप देखते रहिए VK news. नमस्कार।